So hello everyone, welcome you all once again at lokesh sir unlimited study zone. और आज स्टार्ट कर रहे हैं हम, कंटिन्यू कर रहे हैं अपने हीट के टॉपिक को, थर्मोडायनेमिक्स अर्थात ऊष्मा गतिकी चैप्टर चल रहा है। और आज हम करने वाले हैं कार्नो इंजन, ठीक है ना। तो पहला सवाल लिखिए, कार्नो इंजन क्या है। पहला सवाल बनाइए, कार्नो इंजन क्या है। कार्नो इंजन तो नाम है साइंटिस्ट का जो जिन्होंने इसकी, जिस ये तो कार्नो इंजन क्या है, पहले ये एक मॉडल है। क्या है? एक मॉडल है, समझ गए ना। जैसे आप कोई आइडिया विकसित करते हैं तो ये एक आइडिया है, ये एक बहुत अच्छा आइडिया है, समझ गए ना। बट ये आइडिया प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, ये आइडिया प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, समझ गए ना। जैसे कि कई सारे आइडियाज़ आते हैं हमारे लोकेलिटी में, हमारे आसपास में कई सारे आइडियाज़ आते हैं। जैसे लाइक मैं बात करूं कि कटनी को स्मार्ट सिटी बनाने की यदि बात की जाए, स्मार्ट शहर बने कटनी, तो बात चल रही है। परंतु स्मार्ट कब बनेगा? जब सारे लोग एक साथ सहयोग करेंगे। किसी एक के कहने से तो ये काम बन नहीं जाएगा, है ना। तो मतलब आइडिया जो है ये प्रैक्टिकल उतना ज़्यादा समझ में आता नहीं है जब लोग सहयोग ना करें तो, है ना। तो ऐसे कुछ चीज़ें होती हैं। आइडिया, आइडिया है हमारा कि हम कुछ ऐसा करें कि हमारी गाड़ी जो है पेट्रोल 100 का एवरेज देने लग जाए, 110 का, 110 का एवरेज देने लग जाए। बट क्या ये आइडिया प्रैक्टिकल ग्राउंड में सक्सेस होगा? क्या ये आइडिया ज़मीनी तौर पे सफल हो सकता है? नहीं हो सकता है, है ना। पेट्रोल गाड़ियों से 100 से ज़्यादा का एवरेज ले पाना अभी की स्थिति में संभव नहीं है। तो इस तरीके से कार्नोट ने एक मॉडल दिया, एक, एक मॉडल बताया, एक इंजन का मॉडल बनाया उसने कि इस मॉडल पे अगर आप इंजन बनाएंगे तो इस आपके इंजन की एफिशिएंसी यानी कि दक्षता जो है बहुत ज़्यादा होगी। समझ रहे हैं? अगर आप इस मॉडल पे इंजन बनाएंगे तो आपके इंजन की जो दक्षता है वो बहुत ज़्यादा होगी, समझ गए। मगर ये मॉडल फिर भी इतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है, ये मॉडल सक्सेसफुल नहीं है। मतलब ये कह लीजिए कि ये आदर्श इंजन है। कैसा है? आदर्श इंजन तो है, ये आदर्श इंजन को तो बताता है, मगर ऑन रियल ग्राउंड, जमीनी हकीकत पे ये एक प्रैक्टिकल इंजन का संभव नहीं है। समझ में आया? मगर आदर्श चीजों को लेकर के ही हम अपने आप को ढालने की कोशिश करते हैं। बोलो भाई, यस और नो? हम भगवान नहीं बन सकते, भगवान हमारे आदर्श होते हैं ना, ईश्वर हमारे आदर्श होते हैं, श्री राम हमारे आदर्श हैं। तो श्री राम बनना पॉसिबल, कृष्ण बनना पॉसिबल नहीं है, मगर उनके कुछ गुणों को हम अपने अंदर ले सकते हैं, ऐसा करा जाता है। तो ऐसे यहां भी है कि कार्नोट का इंजन 100% तो पॉसिबल नहीं है, 100% कार्नोट के इंजन को रियलिस्टिक जमीनी ग्राउंड पे उतार पाना संभव नहीं है, परंतु फिर भी कोशिश ये की जाती है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हम कार्नोट के इंजन को रियल ग्राउंड पे उतार लाएँ। मैक्सिमम से मैक्सिमम उसको, उस मॉडल को हम ऐसा इंजन बनाए जो मैक्सिमम से अधिक से अधिक उस मॉडल को सपोर्ट करे। तो 100 परसेंट एफिशिएंसी तो छोड़िए, 90 मिल जाएगी, 90 भी नहीं 80, 60, 70 इस वाली एफिशिएंसी के आसपास जो है हम ला सकते हैं। चलिए तो आइए बात करते हैं। पहला सवाल लिखिए, कार्नो इंजन क्या है, क्या यह व्यवहार में संभव है? पहला सवाल है, कार्नो इंजन क्या है और क्या यह व्यवहार में संभव है? हमें बताना है कि कार्नो इंजन क्या होता है और क्या ये इंजन वाकई में व्यवहार में संभव है या नहीं है। ओके, तो कार्नो इंजन कैसा इंजन है? कार्नो इंजन एक ऐसा इंजन है, लिखिए, कार्नो इंजन एक ऐसा आदर्श उत्क्रमणीय इंजन है, कार्नो इंजन एक ऐसा आदर्श उत्क्रमणीय इंजन है जिसकी दक्षता केवल, जिसकी दक्षता केवल स्रोत एवं सिंक के तापों पर निर्भर करती है, स्रोत एवं सिंक के तापों पर निर्भर करती है, जिसकी दक्षता केवल स्रोत एवं सिंक के तापों पर निर्भर करती है। कल आपको मैंने हीट इंजन पढ़ाया था, कल मैंने हीट इंजन पढ़ाया था और मैंने एफिशिएंसी उसकी दक्षता निकलवाई थी n equal to one minus Q two upon Q one, अगर आपको याद होगा ये इसकी दक्षता निकली थी, ऊष्मा इंजन की दक्षता one minus Q two upon Q one, बोलो याद है?
Yes sir.
हाँ। तो आज हम कार्नो इंजन पढ़ने वाले हैं। कार्नो इंजन में बस थोड़ा सा प्रसार, थोड़ी सी मतलब चेंजेस होने वाले हैं। तो मैंने क्या बताया कि कार्नो इंजन जो है वो उत्क्रमणीय इंजन है। कैसा इंजन है? उत्क्रमणीय। और मैंने उत्क्रमणीय तो आप लोग सब जानते हैं, यह है आपके पास P और ये आपके पास V। उत्क्रमणीय में मैंने आपको बताया था कि अगर कोई प्रक्रम A से शुरू होता है और वापस चल करके वहीं पर आके खत्म हो जाता है, A पे आता है, मतलब जाता है और फिर क्या होता है, आता है। समझ गए ना? उत्क्रमणीय है। एक तो बताया था मैंने उत्क्रमणीय और एक बताया था मैंने चक्रीय। क्या बताया था?
चक्री।
चक्रीय। तो दोनों प्रक्रम में प्रारंभिक और अंतिम अवस्था एक ही है, यस और नो?
Yes sir.
तो प्रारंभिक अवस्था भी एक वही है, हाँ या ना? तो दोनों प्रक्रम में प्रारंभिक अवस्था और अंतिम अवस्था जब एक होती है, इसका मतलब ऐसे प्रक्रम में डेल्टा यू आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन कितना होता है? जीरो। फिर भूल गए होगे क्यों होता है सर जीरो?
टेम्परेचर
टेम्परेचर वहीं का वही रहेगा ना, प्रारंभिक और अंतिम सेम है, तो डेल्टा यू जीरो इसलिए होगा क्योंकि डेल्टा टी क्या होगा?
Yes sir. Yes sir.
जीरो। समझ में आया?
Yes sir.
तो इसलिए यहाँ पर डेल्टा यू जीरो है क्योंकि डेल्टा टी जीरो है। तो ये प्रक्रम जो है आपके उत्क्रमणीय और आपके जो साइक्लिक यानी कि चक्रीय जो प्रक्रम हुआ करते हैं, चक्रीय प्रक्रम, इनमें आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन कितनी होती है? शून्य। अब इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा यह है कि delta W is equals to delta sorry delta Q is equal to delta U plus delta W, ठीक है ना? तो जो आपके पास में संपूर्ण ऊष्मा दी गई है वो आंतरिक ऊर्जा को बढ़ाने में इस्तेमाल नहीं होती है, आंतरिक ऊर्जा को बढ़ाने में इस्तेमाल नहीं होती है, उसमें सीधे क्या प्राप्त किया जाता है? वर्क प्राप्त किया जाता है, वर्क डन प्राप्त होता है, ठीक है ना? तो अभी हम पढ़ेंगे थोड़ी देर में कि यहाँ पर जो फॉर्मूला बनेगा ये बनेगा eta is equals to one minus T two upon T one. आज हमारा उद्देश्य पढ़ाई का ये है कि ये सूत्र कैसे आता है, ठीक है ना? तो अभी फॉर्मूला लिख लीजिए, क्योंकि फॉर्मूला याद हो जाए तो भी नंबर मिल जाते हैं। Eta is equal to one minus T two by T one, मतलब पहले ये था क्या? पहले था eta is equals to one minus Q two by Q one, ये था। तो कल पढ़ा था अपन ने ऊष्मा इंजन, आज पढ़ेंगे कार्नोट इंजन। तो पहले ये था one minus Q two by Q one और अब हम पढ़ने वाले हैं one minus T two by T one में ये कैसे कन्वर्ट होगा, one minus T two by T one ये कैसे बनेगा, ठीक है। तो मैंने बताया आपको कि कार्नो इंजन वह आदर्श उत्क्रमणीय इंजन है जिसकी दक्षता केवल स्रोत और सिंक के तापों पर निर्भर करती है और इन्हीं तापों और इन्हीं तापों के लिए इसकी दक्षता अन्य किसी प्रकार के वास्तविक इंजन की दक्षता से ज़्यादा होती है और इन तापों के लिए इस इंजन की दक्षता और इन्हीं तापों के लिए इस इंजन की दक्षता किसी भी वास्तविक इंजन की दक्षता से अधिक होती है। इसके कंपैरिजन में अगर आप कोई वास्तविक इंजन ले लें तो उससे जो दक्षता होती है, इसकी जो दक्षता होती है उससे कहीं ज़्यादा हुआ करती है। ठीक है भाई,
Yes sir.
चलिए ठीक है। तो कार्नो इंजन में कुछ चीज़ें हुआ करती हैं, वही स्रोत, सिंक, पिस्टन, सिलेंडर, है ना, उन चीज़ों को हम जान लेते हैं कि कार्नो इंजन में क्या है। लिखें क्वेश्चन, कार्नो इंजन क्या है, इसके मुख्य भाग दर्शाइए। सवाल बनाइए, कार्नो इंजन क्या है, इसके मुख्य भाग दर्शाइए, मुख्य भाग दर्शाइए। इसमें स्रोत व सिंक के कार्य बताइए, इसमें स्रोत व सिंक के कार्य बताइए। तो मुख्य भाग बताना है और स्रोत एवं सिंक के कार्य भी आपको बताने हैं। देखते हैं बच्चों कैसे होगा।
हम्म तो कार्नो इंजन क्या है? कार्नो इंजन एक आदर्श इंजन की कल्पना है। कार्नो इंजन एक आदर्श इंजन की कल्पना है जो ऊष्मा को सतत कार्य में बदलती है, जो ऊष्मा को सतत कार्य में बदलती है। और इसके प्रमुख भाग ये हैं। तो देखिए प्रमुख भाग क्या है? ऊष्मा का स्रोत वही कल जो बताया था मैंने। दूसरा ऊष्मा सिंक, ऊष्मा जहाँ से मिलती है वो ऊष्मा स्रोत होता है, ऊष्मा जहाँ जाती है वो ऊष्मा सिंक होता है। तो इसके जो प्रमुख भाग हैं वो है ऊष्मा स्रोत, ऊष्मा सिंक, पूर्ण कुचालक प्लेटफॉर्म, पूर्ण कुचालक प्लेटफॉर्म और आदर्श गैस से भरा हुआ पिस्टन युक्त सिलेंडर। आदर्श गैस से भरा हुआ पिस्टन युक्त सिलेंडर। अब आदर्श गैस भी आप कहाँ आदर्श गैस ढूंढेंगे? आदर्श गैस होती ही नहीं है देखा जाए तो, वो तो गैस का एक मॉडल है, तो आदर्श गैस की परिकल्पना भी संभव नहीं है। तो क्या क्या बता दिया भैया? ऊष्मा का स्रोत, ऊष्मा सिंक, पूर्ण कुचालक प्लेटफॉर्म और आदर्श गैस से भरा हुआ पिस्टन युक्त सिलेंडर। चलिए बनाता हूं मैं इसको। देखिए इसमें क्या होता है। इसमें मेनली चार पार्ट हुआ करते हैं। इसमें सबसे पहले ये आपके पास में इधर ये देखिए, हाँ ये आपके पास में जो है ये पिस्टन है, ओके, ये पिस्टन है और इसके अंदर जो है आदर्श गैस भरी हुई है। ये आदर्श गैस इसके अंदर भरी हुई है। तो पिस्टन है, इसके अंदर आदर्श गैस भरी हुई है, सिलेंडर और पिस्टन है। और ये जो दीवार होती है ये होती है चालक। इसके नीचे की दीवार क्या होती है? चालक। हम्म, चालक दीवार चालक है, तो चालक दीवार किस चीज को सपोर्ट करती है? समतापीय प्रक्रम को। किसको करती है?
समतापी।
जी हाँ, क्योंकि ताप समान रखना है तो चालक दीवार चाहिए है, समतापी प्रक्रम, ठीक है। अब देखिए तीन जगह हैं, एक ये, एक ये और एक ये। थोड़े छोटे बड़े बन गए हैं, बुक्स में बिल्कुल बराबर बराबर बनते हैं, है ना। तो तीन जगह हैं आपके पास में, ये बनी हुई है। ये कहलाता है बच्चों, इसको कहते हैं ऊष्मा स्रोत। ये होता है टी वन डिग्री सेंटीग्रेड पर, ऊष्मा स्रोत टी वन डिग्री सेंटीग्रेड पर। इसकी भी जो दीवार होती है होती है चालक। और जो सिंक होता है इसकी भी दीवार चालक होती है, इसे बोलते हैं ऊष्मा सिंक। इसकी भी दीवार होती है T two degree centigrade, kelvin बोला जाता है, सेंटीग्रेड कैल्विन में, यस वही तो कैल्विन, सेंटीग्रेड नहीं चलेगा बच्चों, कैल्विन चलेगा। T one kelvin, T two degree kelvin, okay, ये होती है।
ठीक। और दूसरा आपके पास में यहाँ पर बीच में है, यह है पूर्ण कुचालक प्लेटफॉर्म, पूरा कुचालक है ये। तो इसमें लिख लीजिए पूर्ण कुचालक प्लेटफॉर्म, ये हो गया पूर्ण कुचालक प्लेटफॉर्म। सिंक स्रोत का तापमान जरूर लिखिएगा। स्रोत का तापमान होता है T one degree kelvin, sink का तापमान टी टू डिग्री केल्विन। स्रोत की जो ऊष्मी ऊपर की जो सतह है ये भी कैसी है, चालक है, और सिंक की जो ऊपर की सतह है वो भी कैसी है, चालक है। ठीक ना, चालक मतलब सुचालक, जो ऊष्मा का आदान प्रदान हो सके। तो ये भी देखिए ये चालक है और ये भी चालक है और ये भी चालक है, मतलब ये वाली नीचे वाली लेयर, इसकी ऊपर वाली सतह है और ऊपर वाली सतह इनकी सबकी क्या है, चालक है।
Done sir.
ओके, हम्म, लिखिए ऊष्मा स्रोत के कार्य। अब ऊष्मा स्रोत का कार्य, ऊष्मा स्रोत का कार्य, हाँ क्या करते हैं, ऊष्मा स्रोत जो होता है एक नियत उच्च ताप T1 पर रखा जाता है। ऊष्मा स्रोत का कार्य क्या है, ऊष्मा स्रोत को एक नि, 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 नियत उच्च ताप T1 पर रखा जाता है। तो ऊष्मा स्रोत देख लीजिए आप, T1 उच्च ताप पर यह रखा हुआ है। इसका ताप बिना बदले इससे अपार ऊष्मा ली जाती है। मतलब इसका ताप बिना बदले, मतलब जब ये मेरा सिलेंडर पिस्टन इसके ऊपर आएगा, जब मेरा सिलेंडर पिस्टन ये है इसके ऊपर आएगा तो इसका तापमान पहले कितना है, T1 है, बाद में भी कितना रहेगा, T1, मतलब समतापीय प्रक्रम रहेगा। और ये क्या ग्रहण करेगा पिस्टन, इससे ऊष्मा। आदर्श गैस क्या ग्रहण करेगी, ऊष्मा। समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
तो ऊष्मा ग्रहण करेगी, यस। अब सिंक का कार्य लिखिए, सेकंड सिंक का कार्य लिखो। सिंक को एक नियत निम्न ताप T2 पर रखा जाता है। सिंक को एक नियत निम्न ताप T2 पर रखा जाता है तथा इसका ताप बिना बदले इसे अपार ऊष्मा दी जा सकती है और इसका तापमान बिना बदले आप इसको अपार ऊष्मा दे सकते हो। मतलब ये वाली लेयर क्या करती है, यहाँ से ये ऊष्मा प्राप्त करेगा और यहाँ से ये इसको ये ऊष्मा देगा बची हुई कार्य करने के बाद। कार्य करने के बाद जो बची हुई ऊष्मा है इससे क्या करेगा, स्रोत से ऊष्मा ले रहा है, तीर बना सकते हैं आप लोग, और इसको ऊष्मा देगा बची हुई। समझ गए ना? ठीक है, अगला क्वेश्चन लिखिए। कार्नो इंजन को व्यवहार में प्राप्त नहीं किया जा सकता है, क्यों? ये एक व्यवहारिक इंजन नहीं है, ये एक आदर्श इंजन तो है। जैसे राम नहीं बन सकते हम लोग, आदर्श हैं वो हमारे, समझ गए ना? व्यवहार में राम को उतारना पॉसिबल नहीं है। श्री राम जो है व्यवहार में नहीं उतारे जा सकते हैं पूर्ण रूप से, बहुत मुश्किल है। तो कार्नो इंजन को व्यवहार में प्राप्त क्यों नहीं किया जा सकता है? तो आदर्श इंजन है, अब इसके कई कारण हैं, ये सुन लीजिए, लिखने का टाइम मत खराब कीजिए, बाद में इसको लिख लीजिएगा। पहला है कि कार्नो इंजन में क्रियाकारी पदार्थ आदर्श गैस है, परंतु कोई भी गैस दुनिया की पूर्ण आदर्श गैस नहीं होती है। यस और नो? ना तो दुनिया का कोई आदर्श सुचालक है और ना तो दुनिया का कोई आदर्श कुचालक है। मतलब कोई ऐसा मेटल नहीं है जो हीट को पूरे तरीके से बिना खाए दे दे, और कोई ऐसा नॉन मेटल नहीं है, कुचालक नहीं है कि बिल्कुल भी हीट ना ले, थोड़ा तो गर्म होता ही है, हाँ या ना? तो, तो कार्नो इंजन में यह माना जाता है कि सिलेंडर की दीवार पूर्ण कुचालक है। हम ये मानते हैं कि जो सिलेंडर की दीवारें हैं ये पूर्ण रूप से क्या है, कुचालक है। इसका आधार क्या है, पूर्ण सुचालक। तो दीवारें हैं कुचालक और आधार है सुचालक, तथा इसका आधार पूर्ण सुचालक है, मगर व्यवहार में संभव नहीं है क्योंकि दुनिया का कोई भी पदार्थ पूर्ण कुचालक या पूर्ण सुचालक नहीं है। समझ में आया? तीसरा पॉइंट, कार्नो इंजन में यह माना जाता है कि सिलेंडर में पिस्टन की घर्षण गति होती है, जो कि असंभव है। सिलेंडर में पिस्टन की घर्षण गति उतनी नहीं होती है, समझ गए ना? पूर्ण रूप से घर्षण गति नहीं होती है। तो दो पॉइंट ऊपर के ज्यादा अच्छे हैं, वो आप लिख लीजिए, समझ गए ना? चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अगला। हम्म, अब देखिए बच्चों, अब जो है आपको अब पूरा मुझे बताना है कार्नो चक्र, और कार्नो चक्र के हिसाब से आपको समझाना पड़ेगा मुझे कार्नोट इंजन की दक्षता बतानी है और किया गया कार्य बताना है। समझ में आया? अब एक चीज को इसके पहले समझिए। एक चीज यह है जो आपको आज तक पता नहीं है बेटा, वर्क डन क्या होता है? Work done is equal to होता है पी डी वी, हाँ या ना? Work done equal to P D V.
मतलब पीडीवी इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है? इंटीग्रेशन का मतलब होता है क्षेत्रफल। ये आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है? क्षेत्रफल। मतलब कि ये आपके पास P है और ये आपके पास V है, ये आपके पास P है और V है। पीडीवी का मतलब होता है कि आपके पास कोई भी वक्र आ रहा है, उसका आपको, उसका आपको जो है क्षेत्रफल निकालना है घिरा हुआ, किससे? आयतन अक्ष से। किससे? आयतन अक्ष से। समझ में आया? तो पीडीवी का मतलब होता है क्षेत्रफल, समझ में आया? और डीवी है इसलिए आयतन से क्षेत्रफल निकालोगे। अगर डीपी होता तो किसके साथ क्षेत्रफल निकालते? दाब से। फिर किससे निकालते? दाब से। अगर डीपी होता तो दाब से निकालते, और डीवी है तो किससे? आयतन से। डीवी है तो किससे? आयतन से। नहीं आया ये बात समझ में? पीडीवी मतलब सीधे सीधे क्षेत्रफल निकालना है आपको। अब कार्नोट इंजन में पढ़ने वाले हैं तो क्योंकि बहुत सारी एक दम से चीजें आ रही हैं, बहुत सारी, है ना, तो अब हम पढ़ने वाले हैं कार्नोट इंजन को समझने के लिए पहले आपको पढ़ना पड़ेगा कार्नो चक्र। क्या पढ़ना पड़ेगा? कार्नो चक्र। क्योंकि कार्नोट इंजन जो होता है चार प्रक्रमों से गुजरता है। कितने प्रक्रम से? चार। दो समतापीय और दो रुद्धोष्म। दो समतापीय प्रक्रम होते हैं और दो रुद्धोष्म प्रक्रम होते हैं। तो आइए देखते हैं, हम पढ़ते हैं कार्नो चक्र, ठीक है ना। तो कार्नो चक्र के लिए मैं आपको बता देता हूं, क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था कि दो प्रकार के, अब देखिए ये मेरे को मिटाना पड़ गया, मगर इसकी आप मन में इमेज बनाए रखिए, या चलो थोड़ा देर नहीं भी मिटाता हूं तो यहाँ पे मैं काम चला लेता हूं, मैं इधर लिख देता हूं, ये है ऊष्मा स्रोत, ठीक है ना, ये लिख दिया मैंने। चलो मैं अपना कार्नो चक्र यहाँ पे बना लेता हूँ। ये देखिए, ये है P और ये है आपके पास V। आपको याद होगा मैंने दो प्रक्रम आपको पढ़ाए थे। समतापीय का जो पीवी ग्राफ होता है वो ऐसा होता है, याद है? और रुद्धोष्म का जो पीवी ग्राफ होता है वो बहुत ज़्यादा स्टीपर होता है, बहुत जोर से गिरता है, यस और नो। तो ये ऊपर वाला क्या है? समतापीय, और नीचे वाला क्या है? रुद्धोष्म, ठीक है ना। तो देखिए क्या होता है, कार्नो चक्र में चार प्रक्रम होते हैं। कार्नो चक्र में चार प्रक्रम हुआ करते हैं, और इन चारों प्रक्रमों के दौरान जो है, इन चारों प्रक्रमों को जो गैस भरी होती है, आदर्श गैस, वो भोग भोगती है, इन चारों प्रक्रमों से गुजरती है वो आदर्श गैस। तो ये थोड़ा सा मैं बड़ा सा ग्राफ बना रहा हूं, ये है P और ये है V। P मतलब दाब, V मतलब आयतन। दाब और आयतन के बीच में अब कार्नो चक्र घटित होगा। उस कार्नो चक्र में, उस चक्र में जैसे अभिमन्यु फंसा था चक्रव्यूह में, वैसे इस कार्नो के चक्र में जो है कौन फंसेगी? आदर्श गैस। समझ गए ना? आदर्श गैस फंसेगी और इस आदर्श गैस से काम निकाला जाएगा। क्या निकाला जाएगा? काम निकाला जाएगा। तो देखती है कैसे कैसे होती है आदर्श गैस, कैसे फंसती है। तो पहले इस चक्र की शुरुआत होती है, हम घर से चले, आदर्श गैस है जिसका आयतन है P1 और सॉरी दाब है P1 और आयतन कितना है We one. दाब है P1 और आयतन कितना है? We one. Clear हुआ? अब हम क्या करते हैं, अब हम जो है आदर्श गैस के इस चैम्बर को इसके ऊपर रख देते हैं। बोलो हाँ या ना? इसके ऊपर रख देंगे। मजे लो भाई, इसके देखो, यहाँ से इसको इसके ऊपर रखा तो बेटा यहाँ से ये इसके ऊपर जैसे आएगा तो इन दोनों का तापमान कितना हो जाएगा? टी वन। जैसे इस चैम्बर को उठा के इसके ऊपर रखोगे तो ये दोनों दीवारें देखो मिल गई, हाँ या ना? दोनों दीवारें मिल गई तो इसका भी तापमान टी वन और इसका भी तापमान टी वन। समतापीय प्रक्रम घटित होगा। कौन सा प्रक्रम? समतापीय। और गैस ऊष्मा लेगी तो गैस में क्या होगा? प्रसार। क्या होगा गैस में? प्रसार होगा। तो ये देखिए पहले प्रक्रम में जो होता है गैस में प्रसार हुआ तो ए से चला समतापीय प्रक्रम और बी पे पहुंच गया कहां पर? P to we to. मगर यहां का तापमान कितना है और यहां का भी तापमान कितना है? टी वन, क्योंकि समतापीय में ताप कभी बदलता नहीं है। तो पहला प्रक्रम घटित हुआ समतापी प्रक्रम पी वन we one, तापमान था टी वन और अभी भी टी, टी वन है। समझ में आया ना? देखिए खिसल पट्टी कमजोर वाली है, मतलब कैसा है? समतापीय है। समझ में आया? ये समतापी प्रक्रम हो गया है। अब आपने तापमान लेने के बाद इसको जो है इसके ऊपर रख दिया पूर्ण कुचालक प्लेटफॉर्म के ऊपर, पूर्ण कुचालक प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो जैसे कुचालक प्लेटफॉर्म के ऊपर रखोगे, कुचालक से कभी ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है, ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है। अब गठित होगा रुद्धोष्म प्रक्रम। कौन सा प्रक्रम होगा? रुद्धोष्म प्रक्रम होगा। समझ में आया? अब घटित होगा रुद्धोष्म प्रक्रम। तो रुद्धोष्म प्रक्रम में आपका ग्राफ आपको पता है समतापी में ऐसा होता है, रुद्धोष्म में ऐसा होता है। तो ये देखिए ये रुद्धोष्म प्रक्रम हो गया और रुद्धोष्म प्रक्रम घटित होने के बाद आप पहुंच चुके हैं पॉइंट सी पर। पॉइंट सी पर बोलो कितना है? P2 कितना है? सॉरी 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 तो यहां पर आपके पास जो हो जाएगा सी पॉइंट ले लो इसको, यहां दाब कितना हो जाएगा? P3 और आयतन कितना? V3। तो दाब हो गया P3 और आयतन हो गया V3। समझ में आ गया? दूसरे पे आ चुके हैं। अब देखिए अब आप क्या करते हैं, अब आप इसको ले जाते हैं सिंक पे। किस पे ले जाते हैं? सिंक पे। समझ में आया ना? तो सिंक जो है सिंक पे ले जाएंगे तो अभी क्या हुआ था बेटा? प्रसार हुआ था, बोलो हाँ, क्योंकि उसको ऊष्मा मिली थी, हाँ या ना? सिंक ऊष्मा ले लेगा खुद, तो क्या होगा? संपीड़न। क्या होगा? संपीड़न। तो अभी प्रक्रम यहां आया था, अब ये इस तरीके से जाएगा, ये क्या हो गया? संपीड़न। क्या हो गया? संपीड़न। कैसा संपीड़न है? समतापीय। कैसा है? समतापीय। देखो पहला है समतापीय प्रसार, दूसरा है रुद्धोष्म प्रसार, फिर है समतापीय संपीड़न। यस और नो? यहां देखिए यहां पर दाब कितना? P4, आयतन कितना? V4, बोलो हाँ। और ताप में यहां पे कितना था? T2, क्योंकि सिंक के ऊपर था, हाँ या ना? अब सिंक के ऊपर ही रख करके, सिंक के ऊपर जो है रख करके, हम्म
सर यहाँ पर सी ताप
हाँ तो होगा ना।
पूर्ण कुचालक में रहेगा ना सर सी में।
नहीं, अब तो इसके ऊपर आ गया ना बेटा, सिंक के ऊपर, अब तो सिंक के ऊपर आ गया ना,
यस सर
तो सिंक के ऊपर से रख करके आप जो है इसको क्या कर रहे हो, संपीड़ित कर रहे हो।
संपीड़न यस सर
तो यहाँ से इसका तापमान इस अवस्था का कितना रहेगा, टी टू, मतलब ये पूरी प्रोसेस किसमें चलेगी, टी टू में, हाँ या ना, सिंक के तापमान में। और ये पूरी प्रोसेस किसमें चलेगी, टी वन में, क्योंकि ये भी समतापीय है और ये भी क्या है, समतापीय। समझ में आया? तो यहाँ तक पहुँच गया, ये बन गया पॉइंट डी। क्या बन गया, पॉइंट डी। फिर वापस इसको उठा करके यहाँ ले आए, वापस इसको उठा करके यहाँ ले आए, तो कौन सा प्रक्रम होगा, कुचालक है मतलब कौन सा, रुद्धोष्म प्रक्रम होगा।
रुधोष्म प्रक्रम।
और इस बार रुद्धोष्म में क्या होगा, संपीड़न। क्या होगा, संपीड़न।
संपीड़न।
देख लो आयतन घट रहा है, समझ में आया, कोई दिक्कत? तो ये कहलाता है कार्नो चक्र। क्या कहलाता है ये, कार्नो चक्र। नोट कर लो भैया, ये कहलाता है कार्नो चक्र। ठीक है, तो देखा आपने ये चक्र पहुँच गया है और चक्र वापस अपनी जगह पर आ चुका है। तो इस तरीके से ये है एक चक्रीय प्रक्रम। कैसा प्रक्रम है, चक्रीय प्रक्रम। आप सब सबको पता है कि चक्रीय प्रक्रम में क्योंकि अवस्था सेम रहती है इसलिए आंतरिक ऊर्जा में कोई बदलाव नहीं आएगा और किया गया कार्य पूर्ण रूप से कार्य में, सॉरी, दी गई ऊष्मा कार्य में परिणत होगी। दी गई ऊष्मा जो है कार्य में परिणत होगी। अब मुझे इसे मिटाना ही पड़ेगा। देखो समझ में आ गया ना क्या क्या हुआ है। पहले अपन ने इसको इसके ऊपर रखा, हाँ या ना, तो कैसा प्रक्रम हुआ, समतापी प्रक्रम हुआ। समझ में आ गया ना, समतापी प्रसार हुआ। फिर अपन इसको उठा करके फिर से इसके ऊपर ले गए हैं तो रुधोष प्रसार हुआ है। फिर इसके ऊपर ले गए हैं तो समतापी संपीड़न हुआ है। फिर इसके ऊपर ले गए तो कैसा हुआ है, सम, सम, रुधोष्म संपीड़न। और फाइनली अपना जो प्रक्रम था, आदर्श गैस जहाँ से चलना शुरू हुई थी वहीं पर पहुँच चुकी है। आदर्श गैस जो है जहाँ से चलना शुरू हुई थी वहीं पर पहुँच चुकी है। अब इसको हम डिराइव करते हैं, जो फॉर्मूला मेन पढ़ने के लिए आज हम पढ़ना चाहते हैं उसको हम यहाँ पे व्युत्पन्न करेंगे, उसको हम उत्पन्न करेंगे।
डन, स्टार्ट करें। चलो भैया देखो, अब एक एक तरफ से करना है। देखिए बेटा यहाँ पर चार काम हो रहे हैं, क्योंकि चार प्रक्रम हैं और चार प्रक्रम के चार काम हो रहे हैं, चार प्रक्रम के चार काम हो रहे हैं। तो पहला प्रक्रम जो हुआ है समतापीय प्रक्रम हुआ है, ठीक है ना। तो आपको मैं लिखे देता हूं जो चार प्रक्रम हुए हैं, ए से लेकर के बी तक क्या है बेटा, ये समतापीय प्रसार है, समतापीय प्रसार। और प्रसार में किया गया कार्य क्या होता है, धनात्मक। कैसा होता है, धनात्मक। तो पहला कार्य है समतापीय प्रसार, ठीक ना। दूसरा बी से लेकर के सी क्या है भैया, रुद्धोष्म प्रसार है। तो रुद्धोष्म प्रसार है बी से लेकर सी तक में। फिर इसके बाद जो है सी से लेकर के बी से लेकर सी पहुंच गए, और सी से लेकर के डी क्या है, सी से लेकर डी तक है समतापीय संपीड़न, ओके। और लास्ट डी से लेके ए तक क्या है, रुद्धोष्म संपीड़न। तो ये चार प्रकार के प्रसार हैं। अब देखो इसमें किया गया कार्य क्या लेना पड़ेगा, धनात्मक। इसमें क्या लेना पड़ेगा, धनात्मक। अब इसमें गैस के द्वारा किया गया कार्य जो आएगा उसको हमको क्या करना पड़ेगा, माइनस, क्योंकि ये संपीड़न है, मतलब गैस काम नहीं कर रही है, गैस पर काम हो रहा है, वातावरण काम कर रहा है, और ये भी क्या लेना पड़ेगा, माइनस। समझ में आया? इसका कार्य मैं मान लेता हूं डब्लू, क्या मान लेता हूं, डब्लू वन, क्या मान लेता हूं, इस पे गैस के द्वारा किया गया कार्य कितना है, डब्लू टू, इसमें गैस के द्वारा किया गया कार्य डब्लू थ्री, और इसमें गैस के द्वारा किया गया कार्य डब्लू फोर। यस और नो? तो क्या नियम बनेगा, जो कुल कार्य होगा डब्लू बराबर W one plus W two minus W three minus W four, क्योंकि दो में तो ऊष्मा गैस ने ग्रहण करी है, दो में तो गैस ने कार्य किया है, और बाकी पे किसने, किसने, बाहर वाले ने काम किया ना। बोलो, दो में गैस ने काम किया तो वो धनात्मक है क्योंकि प्रसार हुआ है, और बाकी में दो क्या होंगे, ऋणात्मक। आया समझ में? चलिए तो अब देखते हैं W1, W2, W3, W4 कितना होगा। अब यहां पर आपको जो हमने पुराने फॉर्मूले पढ़ाए हैं वो आपको बनने चाहिए। पुराने फॉर्मूले यहां पर आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए जो मैंने आपको पढ़ाए हैं। कौन कौन से? समतापीय प्रसार में किया गया कार्य, समतापीय अवस्था में किया गया कार्य और रुद्धोष्म में किया गया कार्य मैं आपको याद दिला देता हूं अभी। आप पन्ने भी पलट सकते हैं अपनी कॉपी के, देख लेंगे आप लोग। तो पहला समतापीय प्रसार में किया गया कार्य जो W1 निकलेगा, जो है ना समतापीय प्रसार में किया गया कार्य, तो W1 is equal to, और यहां पर क्या करेगा ये Q1 स्रोत से ऊष्मा लेगा, W1 equal to Q1, W1 equal to Q1, तो W1 equal to Q1। अब फिर कंफ्यूज हो रहे हो, अरे भैया क्यों, Q बराबर होता है U plus W, हाँ या ना, अरे वही डेल्टा लगा दो। और समतापीय में ऊर्जा कितनी होती है, जीरो, तो Q बराबर सीधे सीधे क्या होगा, W। तो W1 is equal to सीधे शुद्ध शुद्ध ली गई ऊष्मा, और W1 का फॉर्मूला मैंने आपको क्या पढ़ाया है, R T one log E base पे we to, नया बाद वाला दाब we two upon कितना, we one. देख लो दो फॉर्मूले पढ़ाए थे, एक लॉग ई बेस वाला, एक 2.303 वाला। तो ये 2.303 वाला नहीं, उसके पहले वाला है, ई बेस वाला है। लॉग ई बेस पे V2 भाई V1। बोलो आया समझ में कि नहीं आया? ठीक है ना? तो ये हो गया पहला। दूसरा देखते हैं W2। W2 is equal to कितना बेटा, जो किया गया कार्य है W2 is equal to किया गया कार्य, ये वाला प्रक्रम चल रहा है, हाँ या ना?
Yes sir.
रुधोस प्रक्रम में फॉर्मूला होता है R upon gamma minus one, R upon gamma minus one, और तापमान में परिवर्तन पहला कितना है T1 और बाद में कितना है T2। Check कर लो भैया, कल ही डिराइव करवाया हूं T1 minus T2। Copy के पन्ने पलट करके देख लो, रुधोष में किया गया कार्य R upon gamma minus one T one minus T two है।
Yes sir. Yes sir.
चलो अगला, हाँ <clears throat> देखिए अगला कार्य देखिए, अगला है समतापीय संपीड़न की बात की जाए तो समतापीय संपीड़न में यहां का कार्य मान लीजिए W3, तो फिर से संपीड़न है, मतलब कितना आएगा RT2, क्योंकि ये किस तापक्रम पे हो रहा है T2 पे, किस पे हो रहा है T2 पे, R T two V three by V four, R T two V three by V four, समझ में आया? आर टी टू हो गया और V three by V four, any problem? R T two V three by V four. Next देखते हैं अपने पास अगला जो प्रोसेस है, ठीक ना, अगला है रुधोष्म संपीड़न। तो रुधोष्म संपीड़न जो आपको लेना है, फिर से क्या आएगा अपने पास में देखिए W four is equal to, अच्छा देखो एक चीज आप कर सकते हो, यहां पे एक चीज मैं जोड़ना चाहूंगा बच्चों आपको, यहां पे एक काम आप कर सकते हो कि अगर डायरेक्टली आपको माइनस साइन की झंझट से बचना है, अपने आप माइनस आ जाएगा, इसको कर दो इसी के धुन पे। पहले देखो अंतिम आप प्रारंभिक, अब यहां पर अंतिम आयतन कितना है V4 और प्रारंभिक आयतन कितना है V3, तो यहां पर कर दिया कितना V4 upon V3। अब याद रखना ये ऑटोमेटिकली लिया गया काम है क्योंकि ये संपीड़न है। क्या है ये? संपीड़न। अब आपको यहां पर माइनस साइन की बाद में घंटी बजाने की कोई जरूरत नहीं है, समझ में आया? मतलब अब डायरेक्टली यहां पे प्लस डब्ल्यू थ्री और प्लस डब्ल्यू फोर, क्योंकि उसने खुद का माइनस साइन अंदर ही अंदर मैनेज कर लिया। आया समझ में? अगर भूल गए हो तो याद दिलाता हूं मैं आपको कि याद करो वर्क डन आता कहां से था, पी डेल्टा we से आता था। तो पी, अब देख डेल्टा we बराबर V two minus V one, बोलो हाँ यार ये खुद माइनस देगा ना अपने आप, क्योंकि अगर बड़े माले में से छोटा माइनस करोगे तो क्या आएगा प्लस, और छोटे में से बड़ा माइनस करोगे तो क्या आएगा माइनस, तो वो खुद माइनस दे देगा आपको। अब आपको अलग से लगाने की जरूरत नहीं है, समझ गए ना? अलग से तब लगती जब आप कहते नहीं हम तो हर बार प्लस लेंगे और तुम बाद में माइनस लगा देंगे, है ना, हम हर बार आंसर प्लस में निकालेंगे, आप बाद में वो कर देना प्रसार वाला माइनस प्लस। तो अब अपन ऐसा नहीं कर रहे हैं, अब अपन ने डायरेक्ट लिख दिया, अब अपन ने डायरेक्ट लिख दिया, समझ में आ गया ना? चलो लास्ट W four क्या रोधोष्म संपीड़न क्या होता है? R upon gamma minus one. तापमान देखो बेटा, यहाँ पे क्या था? टी टू, और यहाँ पे क्या चला गया? टी वन। तो टी टू माइनस कितना? टी वन। बोलो हाँ या ना? अब देखो ध्यान से, ये अपने आप कट पिट रहे हैं। देखो ये T one minus T two है, T two minus T one है, दोनों को जोड़ोगे कट जाएँगे कि नहीं कट जाएँगे? हाँ या ना? देख लो ध्यान से, W two is equal to क्या है? डब्ल्यू फोर का नेगेटिव है, यस और no? W two is equal to W four का नेगेटिव, मतलब W two plus W four equal to कितना? मतलब ये दोनों को ऐड करोगे तो क्या हो जाएँगे? कैंसिल। तो जो मैं कह रहा था डब्ल्यू टू से डब्ल्यू फोर क्या हो गया? कैंसिल। मतलब कुल वर्क कितना बचा? W one plus W three, yes और नो? कुल वर्क कितना बचा? W one plus W three, okay, yes और नो? तो कुल वर्क हमारे पास जो बचा हुआ है वो बचा हुआ है W one plus W three. तो net work equal to W one plus W three, हाँ या ना? अच्छा ध्यान से देखो, डब्ल्यू वन नेटवर्क है क्यू वन के इक्वल है, और डब्ल्यू थ्री किसके इक्वल होगा? क्यू टू के, क्योंकि पहला वाला समतापी प्रक्रम क्यू वन ऊष्मा ली गई है और अगले वाले समतापी प्रक्रम में क्यू टू ऊष्मा दी गई है। ये सोर्स पे हुआ है और ये किस पे हुआ है? सिंक पे। ये सोर्स पे घटित हुआ है, ये किस पे घटित हुआ है? सिंक पे घटित हुआ है। आ रहा समझ में? ठीक है भैया, तो देखिए ये हो गया। तो मैं यहां पे लिख सकता हूं भैया कितना? Q one plus Q two, okay, Q one plus Q two, ठीक है ना, okay, Q one plus Q two. But एक मिनट बच्चों, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, थोड़ा सा यहां देखने वाली बात है। W one plus W three that is equals to Q one plus Q two. ये जो ऊष्मा है ये बाहर निकल रही है, इसलिए इसको माइनस में लो, तो किया गया कार्य Q one minus Q two. अब ठीक है, ये सिंक की ऊष्मा है ना डब्ल्यू थ्री। अरे क्यू वन सोर्स ऊष्मा लेगा तो लेने वाली ऊष्मा धनात्मक और छोड़ने वाली ऊष्मा ऋणात्मक। Q one minus Q two, Q one minus Q two. चलो अब सॉल्व करते हैं भाई इसको, है ना। तो Q one minus Q two ये हो गया अपने पास। अब इतना नोट करो जल्दी से फटाफट पहले।
Yes sir.
ठीक, ओके, चलिए तो अब जो है हम यहाँ पर थोड़ा सा कंसेप्चुअली ऐसा लग रहा है कि प्लस क्यू टू लिखना जायज़ है कि नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमने आयतन जो लिया है इसका तो फॉर्मूला बिल्कुल वास्तविक यूज किया है। तो अभी देख लेते हैं अपन आगे चल के कि प्लस क्यू टू सही है कि माइनस क्यू टू सही है। अब यदि इस आधार पे देखा जाए तो W equal to net work equal to Q one minus Q two बन रहा है, नेटवर्क इक्वल्स टू यहाँ पे Q one minus Q two बन रहा है। अभी आगे करते हैं फिर समझ में आएगा, फिलहाल मैं इसको रफ कर देता हूं इधर का पार्ट, ठीक है। चलिए ये हो गया। अब अपन निकालते हैं एफिशिएंसी, कार्नो इंजन की दक्षता, ठीक है ना। कार्नो इंजन की दक्षता कल मैंने आपको बताया था कि ये जो है बेटर होगा, इसको मैं Q2 ही ले लूं और net work equal to Q one minus Q two, W one plus W three and net work is equals to W one plus W three. चलो इसको हटा दो, ये पार्ट हटा दो, नो प्रॉब्लम, ये पार्ट अपन ने हटा दिया, ओके। चलिए आइए अब बात करते हैं। अब हमने कल पढ़ाया तो आपको एफिशिएंसी इज इक्वल्स टू, कल मैंने आपको पढ़ाया था एफिशिएंसी इज इक्वल्स टू कितना होता था,
वन माइनस
हाँ one minus Q two upon Q one, और वो आया था क्यू वन दी गई ऊष्मा माइनस सिंक में गई ऊष्मा अपॉन कितना क्यू वन, यस और नो। इसको सॉल्व करने पर आया था one minus Q two upon कितना Q one, one minus Q two by Q one. ये थोड़ा सा यहाँ पर एक्चुअली यही माइनस साइन का ही थोड़ा सा पंगा होने वाला है। तो one minus Q two by Q one. अब देखिए वन माइनस क्यू टू, जो क्यू टू का ऊष्मा है वो काम क्यू टू किसके इक्वल है बेटा, डब्ल्यू थ्री के इक्वल है, और क्यू वन किसके इक्वल है, ठीक है ना। अभी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। हमें कुल मिलाकर के लाना क्या है, eta is equal to one minus T two by T one, ये लेके आना भाई साहब, हमें ये लेकर के आना है, हमारा टारगेट ये है, समझ रहे हो। चलो भाई ठीक है, इसको रफ कर देता हूं मैं। तो one minus W three by W one equal to one minus W three, देखो डब्ल्यू थ्री कितना है, R T two, R T two, मैं इसका लॉग नहीं लिखा गलती से, आर टी टू यहां पे लॉग है बेटा, है ना।
V four upon
तो R T two log V four upon कितना we three, और यहां पर R T one log V two upon V one. अब आप कहोगे सर 2.303 वाला फॉर्मूला क्यों नहीं लगा, लगा भी लोगे तो 2.303 ऊपर से नीचे से क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो कोई फर्क ज्यादा पड़ने वाला नहीं है, आर से आर कैंसिल, तो ये हो गया one minus T two upon कितना टी वन, है ना, और ऊपर log V four by V three और यहां पर log V two by V one, तो log V four by V three और log V two by V one, ठीक है।
ठीक है भाई, अच्छी बात है।
आधा फॉर्मूला तो अपने
T two by T one log V four by V three और log V two by V one, ठीक है। One minus Q two by Q one. अब देखते हैं इसको कन्वर्ट करने के लिए। अब यहाँ से इसको इसको कुछ नंबर दे दो आप, इसको आप दे दो नंबर वन। क्या दे दिया इसको आपने? नंबर वन दे दिया है, ठीक है ना, इसको आपने नंबर वन दे दिया है। अब आते हैं, देखते हैं, ये इसको रफ कर दो। देखिए जब आप जो है यहाँ से यहाँ गए थे सेकेंड प्रक्रम में, इधर से इधर, तो ये प्रक्रम जो था यहाँ पर P1 V1 तापमान कितना था? T1, बोलो हाँ। और यहाँ पर क्या था? P2 V2 और तापमान कितना? T2। और कैसा प्रक्रम था? रुद्धोष्म। कैसा प्रक्रम था? रुद्धोष्म। यस। और
We three
कहाँ V3 भाई? आ, ओके, तो यहाँ पर फिर V2 था, ये P2 V2 था और ये T1 था और ये P3 और V3, सही कह रहे हो बिल्कुल।
yes sir
तो ऊपर P2 V2 और तापमान T1 और नीचे P3 V3 और तापमान T2, ये था।
T two
तो अब इसको हम आगे सॉल्व करते हैं। अब ये रुद्धोष्म प्रक्रम है। रुद्धोष्म प्रक्रम का जो अवस्था समीकरण होता है, तीन होते हैं बेटा। एक PV की पावर गामा इक्वल टू नियतांक, दूसरा होता है TV की power gamma minus one, T V की पावर गामा माइनस वन बराबर भी नियतांक। तो नोट कर लो, PV की पावर गामा भी नियतांक होता है और TV की power gamma minus one equal to नियतांक ये भी होता है। TV की power gamma minus one equal to नियतांक। तो देखिए अब, अब हमको दोनों रुद्धोष्म प्रक्रम पे खेलना है। तो पहला रुद्धोष्म प्रक्रम देखिए चलाते हैं अपन। तो क्या होगा, इस वाले फॉर्मूले को लगाओ। ये वाला फॉर्मूला क्या कहेगा, पहला है ताप T1, आयतन कितना है बेटा V2, आयतन कितना है V2 की power gamma minus one equal to ताप कितना T2, आयतन कितना V3 की power gamma minus one. Clear है? तो यहाँ से हमारे पास T2, V2 और V3 ये हमारे पास आ गया है। तो यहाँ से मैं बना सकता हूँ T1 upon T2 is equal to V3 upon V2 की पावर गामा माइनस वन। लिख लो भाई, V2 upon V3 की पावर गामा माइनस वन।
ठीक, अब दूसरा जो प्रक्रम है वो यहाँ से यहाँ गया था, आपको याद होगा संपीड़न वाला, याद है? तो यहाँ पर दाब कितना था? P4, आयतन V4, तापमान कितना? T2, और यहाँ पर दाब था P1 V1 और कितना? T1, ठीक है ना। तो यहाँ पर फिर से इसी को एक चीज तो आ गई, इसको नंबर ए दे दो। अब एक बार फिर से इस प्रक्रम को लगाइए तो क्या बनेगा देखो, तापमान T2 पर आयतन कितना? V4 की power gamma minus one equal to तापमान T1 आयतन कितना? V1 की पावर गामा माइनस वन। तो T1 by T to चाहिए हमको ना, हाँ हमको T1 by T to, यहाँ भी हमने क्या निकाला है? T1 by T to, ठीक है। तो यहाँ पर T1 upon T two, T two को नीचे ले जाओ तो V4 की power gamma minus one upon V one की पावर गामा माइनस वन। बोलो जी हाँ या ना? तो मैं पलट के लिखूँगा T one upon T two is equal to V four upon V one की पावर गामा माइनस वन, ठीक है। Relation number B, relation number B देखो दोनों के लेफ्ट साइड में तापमान T one upon T two है, यहाँ भी क्या है T one upon T two. जब दोनों के बाएँ तरफ के तापमान का अनुपात बराबर है तो दाएँ तरफ के भी क्या होंगे? बराबर होंगे। मतलब समीकरण ए और बी को मिलाकर के मैं लिख सकता हूं इसका दायां वाला और इसका दायां वाला, मतलब V3 upon V two की power gamma minus one equal to V four upon V one की power gamma minus one. Gamma minus one से गामा माइनस वन कैंसिल, मतलब केवल बच गया V three upon V two equal to V four upon V one. Yes और नो? यहां से we one को ऊपर लेकर के आओ, यहां से आप जो है we one को ऊपर लेकर के आ सकते हैं, यहां से आप जो है we one को ऊपर लेकर के आ सकते हैं, तो we one ऊपर आ जाएगा और we three नीचे चला जाएगा, ओ we to नीचे रहेगा। एक मिनट में यहां पे लिख दूं, ऊपर का लिख लिया आपने, जगह कम पड़ रही है। देखो कुछ नहीं होना है, we three को इधर ले आओ और we one को यहां ले आओ, मतलब ये बन जाएगा V one upon V two equal to V four upon V three. Yes और no? Hmm V one upon V two is equal to V four upon V three. V one upon V two is equal to V four upon V three. V one upon V two is equal to V four upon V three.
चलो सुनो अब। अब यहाँ पर एक्चुअली अब जो है आपको यहाँ पर जो है वाकई में क्लियर हो रहा है कि आपको जो यहाँ पर हीट जो है, हीट यहाँ पर आपको निगेटिव लेनी पड़ेगी यहाँ पे, क्योंकि जो मुक्त हुई ऊर्जा है उसको आपको ऋणात्मक लेना पड़ेगा। यहाँ पर आपको मुक्त हुई जो ऊर्जा है उसको आपको क्या लेना पड़ेगा? ऋणात्मक लेना पड़ेगा। यदि नहीं दिख रहा है तो चलो मैं पुट करके दिखा देता हूं कैसे बनेगा। देखो ये जो है आपके पास में, आपके पास में अगर आप जो है, हमारा टारगेट क्या है? हमारा टारगेट है इस वाली चीज से इस वाली चीज को कैंसिल करना, तभी क्या बनेगा ये one minus T two upon T one बनेगा कि नहीं बनेगा? ये वाली चीज से इस वाली चीज को क्या करना पड़ेगा? कैंसिल। बट अभी नहीं हो रही है। क्यों नहीं हो रही है? ऊपर देखो V four upon V three है, है कि नहीं है? We four upon, और ये किसके इक्वल आ रहा है? V one upon V two. और यहां पे V one V four upon V three है, ये किसके इक्वल होना चाहिए? V one upon V two के। बट ये क्या बैठा है? V two upon V one. तो वो माइनस साइन का पंगा क्यों हो रहा है? वो माइनस साइन का पंगा इसीलिए हो रहा है क्योंकि अपन ने यहां पर जो है इसका साइन जो है निगेटिव नहीं लिया है, इसका साइन निगेटिव नहीं लिया है, ठीक है ना। तो एक साइन हमको इसका निगेटिव करना पड़ेगा, एक साइन हमको इसका निगेटिव करना पड़ेगा। चलिए तो कर देते हैं एक sign negative, one minus T two by T one, एक साइन इसका हमको निगेटिव करना पड़ेगा। तो हीट यहां पर जो ली गई है उसको माइनस कर लो तो ये क्या हो जाएगा? प्लस। क्यू टू जो हीट है वो क्या हो जाएगा? प्लस। तो ये भी क्या हो जाएगा? प्लस। ये भी क्या हो जाएगा? प्लस। अब ध्यान से एक चीज देखो, एक फॉर्मूला होता है, एक फॉर्मूला होता है कि log A upon B, log A upon B equal to, या ऐसा समझो कि log of x equal to minus log one by x। मतलब किसी चीज को अगर पलट दोगे तो बाहर क्या आ जाएगा? माइनस आ जाएगा। बाहर क्या आ जाएगा? माइनस। ये फॉर्मूला होता है कि अगर किसी चीज को पलट दोगे तो बाहर माइनस आ जाएगा, तो ये बन जाएगा वन प्लस, मैं किसको पलटना चाहता हूं? ऊपर वाले को। ऊपर वाले को मैं क्या करना चाहता हूं या नीचे वाले को? बोलो किसको पलटा जाए? चलो नीचे वाले को पलट दो, तो one plus T two upon T one, और ऊपर वाला जैसे का तैसे ही है, we four by कितना? We three, और इसको मैंने पलटा तो माइनस बाहर आ जाएगा और ये लॉग बन जाएगा क्या? V one upon V two, हाँ या ना? अब ध्यान से देखो V one upon V two और V four upon V three equal है कि नहीं है? तो log V one upon V two और log V four upon V three क्या हो गए? कैंसिल, और ये माइनस आके इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया और क्या बन गया? One minus T two upon T one. तो ये आ गई कार्नो इंजन की efficiency one minus T two by T one. Note करिए इसको, one minus T two by T one. तो ये थोड़ा सा यहां पर ऊर्जा वाले में कंसेप्ट याद रखना है और बाकी सब कुछ ठीक है।